तो एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें एक प्लेन दिखाया जाता है, जो कि क्रैश हो रही होती है, जिसके अंदर सभी पैसेंजर बहुत परेशान होते हैं कि उनका अब क्या होगा। तभी वह बाहर देखते हैं कि परमैन और उसके साथी आ चुके हैं और वे लोग प्लेन को बचा लेते हैं। फिर दिखाया जाता है कि ये एक टीवी शो होता है, जिसे सुनियो बाकी सबको दिखा रहा होता है और सुनियो सबको बताता है कि ये होम थिएटर उसके फादर ने उसके के लिए खरीदा है। लेकिन नोबिता सुनियो के बात पर ध्यान नहीं देता है और परमैन की तारीफ़ करता जाता है। वो बता रहा होता है कि परमैन कितना स्ट्रांग है और वो कितना कूल है। जिस बात से सुनियो को बहुत ज़्यादा गुस्सा आती है, वो नोबिता पे चिल्लाता है, फिर नोबिता वहाँ से भाग जाता है। फिर नोबिता घर जाकर यह बात डोरेमोन को बताता है, जिसके बाद डोरेमोन एक थ्री टीवी बाहर निकालता है, जिस पर नोबिता थ्री वीडियो देखकर बहुत हैरान होता है। अब डोरेमोन टीवी के अंदर जाता है और एक बहुत बड़ा डोरा केक बाहर लेकर आ जाता है और कहता है कि इस टीवी में हर चीज़ रियल है, क्योंकि ये टीवी फ्यूचर का टीवी है। जिसके बाद नोबिता चैनल बदल रहा होता है, जिसके बाद उसमें से एक डायनासोर बाहर आता है और नोबिता चैनल बदलकर अपनी जान बचाता है। फिर वह देखता है कि उस पर परमैन शो चल रहा होता है, जिसमें वह एनिमल पकड़ने वालों के खिलाफ लड़ रहा होता है और उन लोगों को मारते हुए कहता है कि तुम इन सारे एनिमल को फ्री कर दो। परमैन उन लोगों को बहुत बुरी तरह से पीट रहा होता है। इधर नोबिता ये देखकर बहुत खुश होता है और टीवी में झांकने लगता है, जिसे ऐसा करने से डोरेमोन रोक रहा होता है, पर वह दोनों उस टीवी में गिर जाते हैं। वो सीधा एक चोर के ऊपर जा गिरते हैं। फिर नोबिता परमैन की एक्टिंग करने लगता है, जिसे सब हैरानी से देखते हैं। वे लोग पकड़े जाते हैं। फिर नोबिता परमैन को हेल्प के लिए कहता है। नोबिता अब तक जो इस सबको टीवी शो समझ रहा होता है, तभी डोरेमोन नोबिता को बताता है कि हम दोनों टीवी के अंदर है और हमारे लिए सब रियल है। जिस बात को सुनकर नोबिता डर जाता है और बहुत परेशान होने लगता है। अब विलन परमैन को स्लीपिंग गैस से सुला देता है और उसे एक शेर के पिंजड़े में फेंक देता है और बंद कर दिया जाता है और नोबिता और डोरेमोन को एक पेड़ से बाँध दिया जाता है। जिसके बाद नोबिता कहता है कि काश दूसरे परमैन भी आ जाते। अब डोरेमोन एक फ़ोन वाला गैजेट बाहर निकालता है, जिस फ़ोन कॉल को कोई नहीं काट सकता है। अब वो मिस सुमीरे होशिनो को फ़ोन करते हैं और बताते कि हम और परमैन खतरे में हैं और हमें बचाने के लिए जल्दी से यहाँ पर आ जाए। फिर पाको अपने सारे साथियों को फ़ोन कर कर सब बता देती है। वहाँ पर एक विलन आ जाता है और नोबिता और डोरेमोन को मारने ही वाला होता है कि पीछे से पाको उसे एक लात मारती है और उन्हें बचा लेती है। परमैन नंबर टू और थ्री भी बाकी गुंडों को मारते हैं। फिर वह विलन बताता है कि परमैन नंबर वन शेर के पिंजड़े में बेहोश है। सब लोग परेशान हो जाते हैं। अब डोरेमोन अपना गैजेट निकाल रहा होता है, लेकिन उसे कोई ढंग का गैजेट नहीं मिलता है। फिर शेर पिंजड़े के ऊपर उड़ता हुआ बाहर आता है और उसके सारे डांट टूट जाते हैं। फिर वह शेर रोने लगता है। फिर परमैन को भी होश आ जाता है। इधर फिर नोबिता बता रहा होता है कि परमन जब मास्क पहनता है तो परमालोजन बनता है, जिससे परमन की ताकत 6600 टाइम बढ़ जाता है। इसलिए शेर के उसके खाने के बाद उसके सारे दांत टूट गए, क्योंकि परमन की ताकत बहुत ज़्यादा थी और वह खाने के लिए बहुत हार्ड था। यह देखते ही सारे विलन पिंजड़े में पहुँच जाते हैं और अपने आप को कैद कर कर उन सबसे माफ़ी मांगते हैं और कहते हैं कि हम सारे एनिमल को फ्री कर देंगे।
दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक काली बिल्ली नोबिता के रूम में आ जाती है और उसके सामने टीवी का रिमोट होता है। नोबिता और परमन हाथ मिलाने ही वाले होते हैं कि बिल्ली चैनल चेंज कर देती है, जिसके बाद वो अलग अलग चैनल में जाने लगते हैं। वहाँ नोबिता की मदर आती है जो कहती है कि इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज्यादा वेस्ट हो रही है और वह टीवी बंद कर देती है। नोबिता और डोरेमोन जिस चैनल में होते हैं वहाँ पे एक बहुत बड़ा डायनासोर होता है और वह डायनासोर उन दोनों पर हमला कर देता है, जिससे वह बचकर भागते हैं। दूसरी तरफ जियान, सुनियो और सुजुका उसी चैनल को देख रहे होते हैं, तभी उसे डोरेमोन और नोबिता दिखते हैं जो मदद मांग रहे होते हैं। वे दोनों कहते हैं कि परमन प्लीज हमें बचा लो, और इसी तरह ये एपिसोड खत्म हो जाता है।